बात करते हैं उस बात की जुसकी बात हर कोई कर रहा है मुक्तार अंसारी हाट अटाक काने से जुसका अंत हुआ और ये अंत महज एक शरीर का नहीं बलकि पूरे एक रज्य में आतंग के पर्याय रहे शक्स का है जुनके परिवार का डाउन फॉल कुछ ऐसा है जहां पर बेटे होते हैं नाम है सिबकतुला अंसारी अफजाल अंसारी और मुक्तार अंसारी मौका सबसे बड़ा माफिया बनता है उनके तीन बच्चे हैं अफशा अंसारी अबास अंसारी और उमर अंसारी इस परिवार का हर एक शक्स कानून की धाराओं में खैद है मुक्तार अं श्यासत का आप एक रंग देखे भी और समझीए भी जिस सरकार पर विपक्शी पार्टियां साज़िश का आरोप लगा रही है उसी परिवार का बेटा खुद उसी सरकार का आद्मी है मुक्तार अंसारी का बेटा NDA का विधायक है अबास अंसारी सुभासपा से विधायक है सुभासपा NDA की सदस्य है NDA का नेत्रत्व BJP के हाथ है मतलब यह है कि यहाँ पर सियासक का खालमेल भी है और इस पूरी पिक्चर को समझने के लिए आज आपको मुक्तार की वो पिक्चर देखनी चाहिए जो शायद आपको कहीं नहीं मिले और इस पिक्चर का नाम है गैंक वार जो आपको मुक्तार की पूरी कहानी समझाएगी और इसकिन जैसा कि मैंने पहले भी जिक्र किया मुक्तार की वो पिक्चर आपको दिखाने वाली हूँ जो आपको कहीं नहीं मिलेगी और इसका नाम है गांग बॉर ये कहानी एक निशानिबास की है जो हवा में उर्थी चिडिया को जमून पर गिरा देता था लेकिन उसके हाथ की बंदूख ने जब आस्मान से अपनी नजरे हटा तो बस्तियों की गलिया कोलियों की तर्टराहट से गुम जुठी परिंदों का शिकार करने वाला जब इंसानी बस्ती में घुसा तो कोहरा मच गया अब बैचार नहीं अब बार होगा मुन्ना मुन्ना अभी सबर रख जल्द बाजी में हाथ जला बैठेगा अभी वक्त है उसे थोड़ा और जीने दे जल्दी बरेगा वो अभी दो घड़ी और बाकी है उसकी जिन्दी में जीने की नहीं बहिया बार के मतलब बार ही होगा गाजीपूर गाजीपूर को मुक्तार ने अपने जुर्म का ठेकाना बना लिया था यहीं से मौत के फर्मान निकलते थे गाजीपूर में गोलियों की गरजन ने सरकार के सिहासन हिला दिये थे क्योंकि मुक्तार गाजीपूर से ही पुर्मान चल में देहशत फैलाता था क्योंकि मुक्तार फीका थार्ड़ में जुर्मान प्राजीपूर जुर्मान चल में प्राज़ से खाल प्राज़ भाज़ प्राज़ जुर्म की दुनिया में मुख्तार कदम रख चुका था थेकेदारी में मुख्तार की तूटी बोलने लगी थी कुछ जिसे चाहता था, मार देता था पूरे पुर्वांचल में मुख्तार का सिक्का चलने लगा भीया, बटाद आपके ठेके जारे हैं, बोलने लगाने क्या रहा है परसाद कौन है बे? नहीं नहीं पेशने बाद हुआ भीया, इत्ते हर्म है जा आप परसाद को बुला कर लाओ आओ परसाद आओ तुम्हारा परसाद यहीं रखा हुआ है बोलने लगान लाइज मुवी नहीं छोड़ूगा परसाद, जागर परसाद ठाले और पानी पीकर सोजा नहीं तो जिन्द की वरुप नहीं उपाएगा पूर्वानचल मतलब मुख्तार मुख्तार मतलब माफिया और माफिया मतलब खूंखा पूर्वानचल के कान गोलियों की आवाज के आदी हो चुके थे जब भी पूर्वानचल का जिक्र चलता था कानों में गोलियों की तर्टरा हट बूजने लगती थी पूर्वानचल की हवा में मुख्तार ने बारूत का धुआ घोल दिया था गाजीपुर और मौउ को मुख्तार ने एक शहर से ज्यादा माफियाओं का अड़्डा बना दिया था मुख्तार जुर्म की दुनिया में अपने कद की लकीर को लंबा कर रहा था तो मुख्तार के कद को जोटा करने के लिए एक चंस जुर्म की दुनिया में कदम रख रहा था तारीख 27 अगस्त 1984 जगा थोरहरागां वाराण से भाई का फोन आया है प्रिजीज के बापक काम लगाना है और वो यहां मिलेगा चलो जब दो पिता जी की हत्या का बदला इसी जनम में लेना है परिया हम लगे हुएं तुम टैंसन मतलो उनकी आत्मा की शानती के लिए उनके हत्यारों को मारना जरूरी है बोज में अपने छाटी पर लेकर नहीं मर सकता तरीक, नो अप्रेल उनिसो ची आजी? जगर, सिक्रोरा, सिक्रोरा गाउं चंदोली अपने पिता की हत्या का बदला लेने के लिए प्रिजेश शेंग ने जुर्म की दुनिया को अपनी जिंदगी बना गया और प्रिजेश शेंग ने साथ लोगों को मौत के घाट उतार दिया और खुद जी चला गया पूर्वान्चल की इस खूनी कहानी में केरदार तो दो हैं लेकिन हीरो कोई नहीं सिर्फ दो विलन हैं और दोनों की अदावत में जलता हुआ पूर्वान्चल है पहले किरदार में मुख्तार अंसारी को रसूख के नशे ने तो दूसरे किरदार बिजेश सिंग को बदले की आँख ने पूर्वान्चल का गैंग्सचर बना दिया गैंग्सचर के गैंग वार ने पूर्वान्चल को रक्त रंचित बना दिया पूर्वान्चल में मुख्तार के हुक्म के बिना पत्ता भी नहीं हिलता था लेकिन जुर्म की दुनिया में अपने पैर जमाने के लिए प्रिजेश से सीधे मुख्तार अंसारी को चुनौती देने लगा ये भई या वे जो चुनावधी दे रहा है कि अध्या ये पिदीना पिद्दी का शोरबा करने तुंपन की तरह काट के फैक देंगे फिद्ट मुख्तार के इना रेक्व को सबर कर भी सबस्क्राइब मुना सबर क्टे पर उठाले जाएंगे उसे कहाई समझा है मुख्तारंस तारीक तीन अगस्ट उननीस सो एक्यानवे जगर वरानसी कॉंग्रिस नेता अजय राय के बड़े भाई अफदेश राय अपने घर के बाहर खड़े थे इसी दोरान एक कार में मुखतार अंसारी समेथ उसके गुर्गे सवार होते हैं कार अचानक अफदेश राय के दर्वाजे पर रुखती है और मुखतार के गुंडे अफदेश राय ताह पर तोड़ फारिंग करके वरार हो जाते हैं जर्म की दुनिया में अपने कदमों को जमाने के लिए मुखतार सियासत की सीड़ियां तलाशने लगा मुखतार समच चुका था कि सियासत के बिना बंदूग की नोग पर जमा की गई अवैदिस संपत्ति विखर जाएगी 1996 मुखतार ने मुखतार के चुनावी मैदान में हाथी के निशान पर ताल ठोक दिये मुखतार मौ से जीत कर पहली बार विधान सभा पहुचा और अब सत्ता के पावर की नाल से मुखतार ने बिजिश सिंग के सामराज्य को हिलाना शुरू कर दिया और यही से पूरवांचल की इस कहानी में खून की नदिया बहने लगी मुखतार को जितना धील देगा उतना उचा उड़ेगा उड़ने से पहले जमीन पर गिरा देगा गुड़ो मुकतार को रास्ते से अटाने का वक्त आ गया है जब तक यह रास्ते से नहीं अटेगा हमारे रास्ते नहीं खुलेंगे भाईया यह काम इतना असान नहीं है गोली छोटा बड़ा नहीं देखती है जब सीने पर पढ़ती है टप से तैयारी करो तारी 15 जुलाई 2001 जगा उसरी चटी गाजी पर मुकतार अंसारी गाजी पर से अपने निर्वाचन क्षेत्र के लिए निकलता है दोपहर करीब साड़े बारा बजे मुकतार अंसारी मुहम्मदाबाद के उसरी चटी पर पहुँचता है और अचानक उसकी गाजी पर तावड़ तो पारिंग होने लगती है जिसमें मुकतार के गनर की मौत हो जाती है मुकतार को पता चल गया था कि क्रिश्णानंद राय के इशारे पर विजेश सेंग ने उस पर हमला करवाया है एक बार फैर से पूरवांचल बदली की आग में सुलगने लगता है गाजीपुर की मुहम्मदाबाद विधानसबा सीट पर उननीस सौ पिचासी के बाद से अंसारी परिवार का दबदबा रहा लेकिन इस तिलिस्म को तोड़ने के लिए दो हजार दो में प्रिजेश सेंग को राजनीतिक संरक्षन देने वाले क्रिश्नानंद राय ने मुक्तार के भाई अफजल के खिलाफ मुहमदाबाद से पर्चा भर दिया और क्रिश्नानंद राय ने मुक्तार के भाई पाँच बार के विधायक अफजल अंसारी को हरा दिया कृष्णानंद की जीत से अंसारी परिवार बुरी तरह तूट गया अंसारी परिवार के साथ अच्छा नहीं हुआ है मुन्ना भाई जो भी रास्ते माएगा मारा जाएगा तंजीव अब भी ऐसे कुछ नहीं करना है मेरी मुक्तार भाई से बात लिए तो गैंग बॉर की हमारी खास पेशकर शागे भी जारी रहेगी निसी बीश में बड़ी खबर है पहले आपको उसकी जानकारी दे दो और वापस आईए आपको दिखाते हैं हमारी खास पेशकर गैंग वार मुक्तार अंसारी, ब्रिजेश चिंग और कृष्णानंद राय की बरबाधी की स्क्रिप्ट लिखने लगा कारणसारी ने सबसे पहले अपने उपर हमला करने वाले गैंग्स्टर वुजेश चिंग के गूरु त्रिभुवन के भाई और जिला पंचायत स्रदस्य अनिल सिंग को 2003 में गाजीपुर के सैदपुर में सरेबाजार गोलियों से छन्नी कर दिया मुक्तार ने संदेश दे दिया था कि अब गाजीपुर में गैंग वॉर होगा और चुन-चुन कर बदला लिया जाएका 2003 से 2005 के बीच ब्रिदेश के सक्रिय ना होने से मुक्तार पूर्वांचल का सबसे बड़ा गैंग्स्टर बन गया और अब मुक्तार के निशाने पर बीजेपी विधायक कृष्णानंद रहे थे मुन्ना कृष्णानंद का गैम ओवर करो ठीक बईया उसकी हर हरकत पर हर एक्टिविटी पर नजर रखो ठीक बईया आपको इसे बहुत जली घरणा मिल जाए मुक्तार अंसारी मुहम्मद अबाद से बीजेपी विधायक कृष्णानंद रहे की हत्या की साजिश रच चुका था लेकिन एक युवक की हत्या के बाद मौंचल उठा गैंक्स्चर मुक्तार जीप के उपर बैठ कर मौं में गूमने लगा अदालत ने मुक्तार को जेल भेज दिया मुक्तार के जेल जाने के बाद ब्रिजेश सिंग और कृष्णानंद राय को लगा की मुक्तार का गेम ओवर हो गया लेकिन मुख्तार ने जो किया, उसका अंदाजा किसी को भी नहीं था. कारिय, 29 नवंबर 2005, जगर गाजी पर. बीजेपी विधायक क्रिश्नानंद एक कारिक्रम से लौट रहे थे. मुख्तार के कच्चे रास्तों पर क्रिश्नानंद की दो गाड़ियां दोड रही थे. किसी को अंदाजा नहीं था. लेकिन मुख्तार का मुख्य शूटर मुन्ना बजरंगी घात लगाए रास्ते में खड़ा था. और मुख्तार के गुर्गों ने बीजेपी विधायक क्रिश्नानंद वाई की गाड़ी को घेड लिया और ताबर तोड फारिंग कर दिया. जिसमें बीजेपी विधायक क्रिश्नानंद वाई समें छे लोगों की बौथ हो गई. क्रिश्नानंद की हत्या के बाद मुख्तार पूर्वांचल का सबसे बढ़ा डॉन बन गया. लेकिन मुख्तार का ये वक्त बहुत दिनों तक नहीं चल सका. जुर्म की दुनिया में अपने कदमों की आहट से दहशत फैलाने वाला मुख्तार अंसारे अब वीलचेर पर आ गया. मुख्तार के पापों का हिसाब होने लगा. और कानून ने मुख्तार का कॉलर पकड़ कर उसे जेल की कोटरी में भेश दिया. मुख्तार के बांदा जेल में आने के बाद उत्तर प्रदेश में सियासत तेज हो गए. लेकिन यहां से मुख्तार की मुख्तारी खत्म होने लगी. जिस शक्त के पीछे काफले चलते थे, वो मुख्तार दुनिया का सबसे अकेला शक्स हो गया. मुख्तार की आखरी बात उसके वेटे, उमर अनसारी और बहु से हुई, जिसमें मुख्तार असहय नजर आ रहा है. अजी बापा, ज़ालेकूम, आप ठीक हैं? ज़ालेकूम, पापा, आप जिम्मत से रही है, चलत तब सही होगा. रमधान का पाक मेना हम लोको पूरी उमराब कुछ बोलिये पापा, जो जो हम से काना आप बोलिये पटपट. पाक्षी नहीं है, रोजा ही नहीं है, नहीं एक वक्षी दमात नहीं है, हम बेहोशी चाहित को जाना है, आप अब बिलकुल बहुत कमजोर हो गए हैं, आप हमने देखा, वीडियो में देखा, हमने जवाब किस चार्ज हुए हैं तो, नियूस वाले दिखा रहे थे, पापा म यहीं कोट में हैं, हम मुलाकात की परमिशन करा रहे हैं, या टाली बागवाली को अदालत में हैं, हम या लखनों बहुत करा रहे हैं, अगर परमिशन आज होके नकल मिल जाएगी तो, कल हम मिलने आएंगे आप से, हम भावी दोने लोग मिलने दो देन, चार देन, पांच देन आओर, ताकि हम ओट रहे हैं, हम भावी दोने हैं, हम समझ रहे हैं, बापा, बिल्कुल समझ रहे हैं, बिल्कुल हो तो दिखी रहा है, कि बिल्कुल हो जहर काता बसार है, बापा, लेकिन आल्ला बहुत बढ़ा है, हम लोग पार के कर रहा है आप पर आप बहुत जल सही हो जाएंगे इसाला है किसी भी तरह हिम्मत कर के बापा फॉन कर लिया कर ये रोज आपके आपके अवास उनके जान में जान आ वे यह मुट्टे अब बाबो अब अब अगर विना रख तो भी रख रखे होगा तो रूर है जिया और उन्हें तो बॉडी तो चली जाएगी बिलकुल रहेगी बापा इंशाला बिलकुल अबी आल्ला से लिएम लोगो हज कराएंगे अज उम्रा सब कराएंगे आप बिलकुल हम्मत से रहे हैं आप से जादा हम्मत किसके पास है श्रफल मुखलुगायत है और आप हमें पता है कि हाँ बहुत हिम्मत से हैं, कोई और रहता तो अब तरफ उकतर मर जाा है आप बहुत हिम्मत से जो गलो है देखो बॉडी चुलना नहीं हो पाँ है जाएड़ वीलकुल शेयर के आए है और वीलकुल के प्यूर चुल मोख़एंगे नहीं हो से है ते दिन बदिन गिरने लगी 63 साल का मुखतार उम्र की धलान से फिसलने लगा तारीक 28 मार्च जगह बांधा जेल वक्त रात आज बजे मुखतार अपने बैरक में अचानक गिर पड़ा गिरते ही मुखतार बेहोश हो जाता है आनन्फानन में मुखतार अंसारी को बांधा जेल से बांधा मेडिकल कॉलिज लाय जाता है नौ डॉक्टर्स की टीम मुखतार के इलाज में जुट गई लेकिन मुखतार अंसारी की हार्ट अटाक की वज़ा से मौत हो गई मुखतार अंसारी की मौत की खबर बांदा और मौउ गाजीपूर को चावनी में तब्दील कर दिया गया वो वक्त आखों के सामने आ गया जब मुक्तार के एक इशारे में हवाई ठहर जाती थी आज आतंक का आका शान्थ हो गया लंबे वक्त तक मौउ गाजीपूर समेत देश के कई हिस्सों को धुआ करने वाला डौन मुखतार अंसारी की मौच से सूबे में अपरादगा एक बड़ा वाठक बंद हो गया है